जेजनें दोस्तों, वेलकम बेक टू माई चैनल पॉजिटिविटी विद रेखा, आइम शूर आप सब बहुत अच्छे होंगे, तो आज नई दिन की शुरुवात, पॉजिटिविटी विद रेखा के साथ, ट्रेंग ट्रेंग, क्या बात है रेखा जी, आज ये मधूर आव रिक्षा की, अरिशा की सवारी, ओटो रिक्षा नहीं, सिर्फ रिक्षा, जिसे रिक्षा वाला चलाता है, अपने पैरों से पैडल मार्क कर, मेहनत करता है, पूरी जी जान लगाता है, ये तो अब भई गुजरे जमाने की बात लगती है, कि आप बहुत कम देखनी को मिलत होती है, ऐसी रिक्षा, जिसकी घंटी होती है, बहुत ही मधूर, ये तो अपने समय में बहुत सवारी की है, इस रिक्षा की, अराम से, धीरे धीरे, और हम इसमें बैट कर, आस पास की नजारों को, सडकों की दोनों और बनी दुकानों को, फिलों पर धाने पीने की सामान बेशने वालों को, और भी इसी तरह बहुत सारी चीजों को देखते हुए चलते हैं, ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी शाही सवारी में बैटे हैं, ना बहुत तेज, ना बहुत धीरे, एक बैलेंस गती से चलती है ये रिक्षा, ये रिक्षा में बैटके तो वो आननद ही न हर तरह की मौसम में अपनी मेहनत से इस रिक्षा को चलाना, आज भी शेहरों की पुरानी गलियों में मिल जाती है ये रिक्षा की सवारी, शायद ही कोई इनमें बैटना पसंद करता है, क्योंकि जमाना है भाग दोड का, जल्द बाजी का, हर कोई अपनी मंजिल पर जल्द से जल्दी पहुंचना चाता है, और उसके लिए इलेक्ट्रेक, सी एंजी, इस तरह की रिक्षाओं से असानी से हर व्यक्ति पहुंच जाता है, दोस्तों यदि कभी मोका मिले इन रिक्षाओं में बैठने का, इस शाही सवारी के आनन्द लेने का, तो जरूर उठाईएग शायद आपको आपका बीता हुआ कल, बीता हुआ सुनहरा पल और वो आनन्द, वो खुशी फिर से जाद आ जाए, और आप कहें उठें कि क्या बात है, इस दिक्षा की शाही सवारी की, शाही सवारी पर बैठ कर मुस्कराते रहिएगा, खुश होईएगा, स्वस्त रहिए फॉलो कीजिएगा मुझे फेस्बुक पेज पर पॉजिटिविटी विद्रेखा